गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बच्चों, आज हम आपको इकोनॉमिक्स का chapter two people as resource यानी संसाधन के रूप में लोग पढ़ाएँगे। इसमें क्या है बच्चों, हम आपको आज मानव संसाधन के रूप में पढ़ाने जा रहे हैं। थोड़ा ध्यान देंगे कि Population is considered as a resource in economy. According to it, education, training and medical care are forms of investment which are made in human capital. In fact, human capital is a stock of skill and productive knowledge embodied it in it. देखो बच्चों, क्या है कि अर्थव्यवस्था में जनसंख्या की व्याख्या जो है एक संपदा के रूप में की जाती है। इसका अर्थ ये है कि बच्चों, संसाधन के रूप में लोगों का अर्थ होता है किसी देश में कार्यरत लोगों के वर्तमान कौशल एवं क्षमताओं को लिया जाएगा। आगे देखिए, people as resource, human resource के बारे में बताएँगे हम आपको। मानव संसाधन क्या है। मानव संसाधन जो बच्चों होता है, इस मानव पूंजी जो होती है को अधिक प्रशिक्षण देकर अच्छा और उत्पादक बनाया जाता है, तब इसे मानव पूंजी निर्माण कहा जाता है। एक बात बताते हैं हम आपको बच्चों कि आज से हमने आपको पहले छोट पहले अगली कक्षाओं में पढ़ा होगा आपने कि उत्पादन के चार कारक होते हैं, भूमि, श्रम, पूंजी, मानव। देखिए, भूमि, श्रम, पूंजी ये मानव के बिना अपूर्ण है, अधूरी है। जब तक भूमि में मनुष्य अपने श्रम को नहीं लगाएगा तब तक उससे उत्पादन नहीं किया जा सकता। श्रम है, श्रम जो श्रम है, श्रम स्वयं कार्य नहीं कर सकता, उसे श्रमिक के द्वारा ही पूरा किया जाएगा। पूंजी से उत्पादन को बढ़ाया जाता है तो पूंजी किसके द्वारा पूर्ण होगी? मनुष्य के द्वारा। तो ये सब चीज़ें हैं जो भूमि, श्रम, पूंजी हैं, ये सब मनुष्य के बिना अधूरी हैं, इनके मानव के बिना कोई भी कार्य नहीं हो सकता। अब मानव पूंजी में किस प्रकार से वृद्धि की जा सकती है, इसके लिए हम आपको बताते हैं। देखिए, as in the case of physical capital, the productivity of human capital can also be improved through a different type of investment in the form of education, training and medical care. हम आपको बताते हैं बच्चों कि जो मानव पूंजी है ये, इसमें हम किस प्रकार वृद्धि कर सकते हैं, किस तरह से इसको बढ़ावा दे सकते हैं, इसे किस प्रकार से इसका विकास किया जाए जिस जिसके द्वारा ही राष्ट्रीय आय में वृद्धि करें। अर्थव्यवस्था को जो मजबूत मजबूती प्रदान होती है वो मानव पूंजी के द्वारा होती है। और मानव पूंजी जो है वो किसके द्वारा अच्छे से बढ़ेगी? वो बढ़ेगी बच्चों एजुकेशन, and health. अच्छी एजुकेशन होगी और अच्छी हेल्थ होगी तभी ही मानव पूंजी में वृद्धि की जा सकती है, अन्यथा नहीं की जा सकती है। राष्ट्रीय आय को बढ़ावा किससे मिलेगा? मानव पूंजी जब अच्छी से होगी। और मानव पूंजी को बढ़ाने के लिए हमें अच्छी से अच्छी शिक्षा प्राप्त करनी होगी और अपने स्वास्थ्य को अच्छा रखना होगा। तो देखिए बच्चों, थोड़ा हम ध्यान देंगे। ह्यूमन कैपिटल is superior, इधर देखेंगे सभी बच्चे। Human capital is superior to all other forms of capital. The high income citizen in the forms of human capital benefit all sections of the society, especially those who can understood. In this way, human capital is more important than other physical capital capitals like land and water resource. Unlike, देखो बच्चों क्या है कि जो ये है मानव पूंजी है, अन्य भौतिक पूंजी है जैसे भूमि, जल संसाधन, ये अत्यधिक महत्वपूर्ण हैं, परंतु ये अपने आप में स्वयं उपयोगी नहीं है, ये संसाधन नहीं है। इन्हें संसाधन किस प्रकार बनाया जाता है? मानव पूंजी से ही इन्हें संसाधन बनाया जाता है। एक मिनट थोड़ा ध्यान देंगे सभी बच्चे। It has never been looked at as an asset, but large population can be converted into a production asset by investing in it instead of treating, treating it as a liability. अब आपको बताते हैं कि जो ये देखिए विशाल जनसंख्या को देश के लिए दायित्व मानने की बजाय उसमें निवेश करके उत्पादन परिसंपत्ति में परिवर्तित किया जा सकता है। इसे उत्पादन परिसंपत्ति में कैसे परिवर्तित किया जा सकता है मानव पूंजी को, इसके बारे में बताएंगे। देखिए जनसंख्या को उत्पादन परिसंपत्ति बनाने से आवश्यक क्या है, ये देखिए इसमें क्या होगा, जनसंख्या के प्रत्येक व्यक्ति को उत्पादन योग्य बनाना होगा और वह किससे बनेगा, अच्छी शिक्षा से, अधिक से अधिक उसे शिक्षित किया जाए और अधिक से अधिक स्वस्थ के लाभ पहुंचाए जाएं उसे। जब वह अधिक से अधिक शिक्षित होगा, कार्यकुशलता होगी और वह अच्छा स्वस्थ होगा, तभी वह मानव पूंजी को बढ़ावा मिल सकता है। मानव पूंजी एक तरह से अन्य संसाधनों जैसे भूमि और भौतिक पूंजी इन सबसे श्रेष्ठ है, क्योंकि मानव संसाधन भूमि और पूंजी का ही उपयोग कर सकता है। भूमि और पूंजी बिना मानवीय हस्तक्षेप के उपयोगी नहीं हो सकती हैं। ऐसे ही हम आपको बच्चों बताते हैं, an investment in the human capital in the form of education, training and medical facilities also give in return as it is in the case of other physical capitals. More educated and trained people earn higher income because of their higher productive Capability which increase the gross productivity of the nation. Those the doctor, the teacher, the engineer and the tailor are asset for economy. हमको, हम आपको बच्चे बताते हैं कि शिक्षा, प्रशिक्षण, चिकित्सा सेवाओं में जब निवेश किया जाता है तो जो जनसंख्या मानव पूंजी में परिवर्तित हो जाती है और मानव पूंजी कौशल उससे निहित उत्पादन के ज्ञान का स्टॉक है। जब उपलब्ध मानव संसाधन शिक्षा तथा स्वास्थ्य द्वारा अधिक विकसित किया जाता है तब इसे मानव पूंजी में निर्माण किया जाता है। जैसे देखो, शिक्षा, प्रशिक्षण और स्वास्थ्य सेवा के द्वारा ही मानव पूंजी में निवेश भौतिक पूंजी को भांति प्रतिफल प्रदान करता है। अधिक शिक्षित तथा प्रशिक्षित जो लोग होते हैं, अधिक प्रशिक्षित लोग होते हैं, वो उच्च उत्पादकता के कारण अधिक आय होती है और सकल राष्ट्रीय उत्पाद में वृद्धि होती है। जैसे डॉक्टर हैं, अध्यापक हैं, इंजीनियर हैं, जो दर्जी हैं, ये अर्थव्यवस्था के लिए परिसंपत्ति है, यानी कि इनके द्वारा जो आय प्राप्त होती है उससे राष्ट्रीय आय में वृद्धि होती है। देखो बच्चों, इन सबको दर्शाने के लिए इस चैप्टर में दो तीन स्टोरियाँ दी हुई हैं। उन स्टोरियों को थोड़ा ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे। इसमें सकल और विलास की कहानी बताई गई है। देखो, थोड़ा ध्यान देंगे आप। There were two friends Vilas and Sakal living in the some village Sampur. Sakal was a twelve year old boy. His mother Sheila looked after domestic chores. बच्चों, हम आपको बताते हैं कि इनकी स्टोरी के बारे में बताते हैं। जो सकल और विलास हैं, ये आपस में दोनों मित्र हैं और एक, एक ही गांव में सेमापुर में रहते हैं। सकल की आयु बारह वर्ष है तो और उसकी माँ शीला घर का काम काज देखती है, पिताजी हैं जो खेतों में काम करते हैं और वह सकल जो है अपने घर में अपनी माँ की हेल्प भी करता है काम में, छोटे बहन भाई की भी देखभाल करता है। उसके चाचा भी हैं, इस स्टोरी में बताया है कि वो मैट्रिक की परीक्षा पास कर ली है, लेकिन वे घर पे ही बेकार बैठे रहते हैं। तो जो उसके पिताजी हैं और माताजी, वे चाहते हैं कि उनका बेटा अच्छी तरह से पढ़े लिखे, इसलिए उन्होंने उन पर ज़्यादा ध्यान दिया और उन्हें उसे पढ़ाने के लिए उन्होंने गांव के स्कूल में नाम लिखवाने पे जोर देते हैं, उसे पढ़ाने पढ़ाते हैं। और उसके बाद वह क्या है, अपने कला कुशलता से, अपने परिश्रम से क्या कहते हैं, वो टेंथ पास भी कर लेता है। कंप्यूटर के व्यवसायिक कोर्स में दाखिला मिलने के बाद भी वह बहुत अच्छे से अध्ययन करता है। शकल जो था एक प्रतिभाशाली बालक था, उसने पढ़ाई में बहुत अधिक रुचि थी, तो उसने अपनी लगन और उत्साह से कोर्स भी पूरा किया और एक प्राइवेट फर्म में नौकरी भी कर ली। इसके बाद क्या हुआ, एक नए सॉफ्टवेयर को उसने डिज़ाइन भी किया, तो सॉफ्टवेयर फर्म में उसको बिक्री बढ़ाने के लिए सहायता मिली, तो उसको आगे से आगे पदोन्नति मिलती गई। अब विलास की कहानी के बारे में बताते हैं हम। देखिए, स्टोरी ऑफ विलास। विलास जो है उसी गांव के रहने वाला है, उसकी उम्र ग्यारह वर्ष है।
उसके पिता क्या है, एक मछुआरे का कार्य करते हैं और जब वह केवल दो ही वर्ष का होगा तो उसके पिता की मृत्यु हो गई, तो उसकी माँ सारा कार्य करती थी। तो पीछे से जो विलास था वही अपने बहन भाइयों की देखभाल करता था और विलास गठिया का रोगी भी था। उस, उसकी माँ के पास इतने पैसे नहीं थे कि वह उसको किसी अच्छे डॉक्टर को दिखा सकते, ना ही वो स्कूल भेजी थी, भेज पाई उनको। तो क्या था, उसकी बीमार माँ भी बीमार पड़ गई और देखभाल करने वाला भी कोई नहीं था। तो आगे आने जाने, आने पर जब वह बड़ा हुआ थोड़ा सा तो परिवार में उसकी सहायता करने वाला कोई नहीं था। तो उसी गाँव में मछलियाँ बेचने के लिए बाध्य हुआ और वो अपनी माँ की तरह ही थोड़ी सी आय में गुजारा करने लगा। तो हम आपको इन दोनों के बारे में बताते हैं बच्चों कि देखिए, एक सकल जो परिवार के सदस्यों की कामकाज में सहायता करता रहा और जो विलास था वो खाली बैठा रहा। इससे क्या हुआ बच्चों कि इन दोनों हम इन दोनों ही स्टोरियों का अगर विश्लेषण करें तो स्पष्ट होता है कि जो सकल है स्कूल भी गया था और शारीरिक रूप से भी स्वस्थ था, कोई बीमारी भी नहीं थी उसे, और उसने पढ़ लिख करके एक अच्छी प्राइवेट फर्म में नौकरी भी मिली और उसे इतनी आय मिली कि उसने अपने घर परिवार का खर्चा भी अच्छे से चलाया और राष्ट्रीय आय में वृद्धि। लेकिन उसके उल्टा विलास क्या था, एक गरीब परिवार से था, उसके परिवार में कोई उसे आगे पढ़ाने वाला नहीं था, ना ही उसके, और वह बीमार भी रहता था, ना ही उसे अच्छी सी दवाई करवाई गई। तो क्या था कि कुल उत्पादकता की देश की समृद्धि में योगदान नहीं दे पाया और बल्कि सकल ने अपने देश की समृद्धि में पूर्ण योगदान दिया। इसी प्रकार एक उदाहरण और है, इसमें एक स्टोरी और दी हुई है। देखिए रवि है, जो रवि के बारे में बताया है कि रवि है जिसकी उम्र चौदह वर्ष है, खेतीहर मजदूरी का कार्य करता है, उसके बाद पर्याप्त कपड़े भी नहीं हैं और वह कुपोषण का शिकार है और उसके पिता हैं वह रोगी हैं। तो मानव संसाधन में शिक्षा व चिकित्सा के सेवा के द्वारा निवेश से भविष्य में उच्च प्रतिफल प्राप्त होने की संभावना रहती है। जितने ज़्यादा से ज़्यादा इसमें इन्वेस्टमेंट किया जाता है शिक्षा और उसमें, उतने ज़्यादा से ज़्यादा मानव संसाधन में वृद्धि होती है। देखिए developed countries like Japan has made well considered investment on human resource. एक बात हम आपको बच्चों अच्छे से बताते हैं कि जापान का नाम आपने सुना होगा, अच्छे से जानते हैं आप जापान। तो जापान जैसे विकसित देश में मानव संसाधन पर सुविचारित निवेश किया गया। उसके पास कोई प्राकृतिक संसाधन नहीं था, वे विकसित धनी देश है। उसने क्या है कि जो मानव संसाधन में उचित रूप से शिक्षा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में निवेश किया, लोग भूमि और पूंजी जैसे अन्य संसाधनों का कुशल उपयोग करने में समर्थ बन गए। इससे क्या हुआ कि उन लोगों की कुशलता और प्रौद्योगिकी विकसित की गई, तो इससे देश कैसा हो गया, धनी और विकसित बन गया।